Welcome to online study classes. आज हम लोग एसएससी मल्टीटास्किंग स्टाफ 2016-17 जो अभी आई है नोटिफिकेशन, उसका जो है हम लोग syllabus स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन देखेंगे। इसमें देखेंगे कि how to prepare for SSC multitasking examination, scheme of examination, detail syllabus, ये सारा जो है इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हम। अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो आपको आ, कैसे इसके लिए अटेम्प्ट किया जाए, किस तरह से इसका प्रिपरेशन किया जाए, इसका पूरा कंप्लीट डिटेल हम इस वीडियो में बताएंगे, इस लेक्चर में आपको बताएंगे। तो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ये जो है इकतीस दिसंबर से लेकर फॉर्म भरना चालू हुआ है और ये तीस जनवरी 2017 तक चलेगा। तो आपको इस बीच में अप्लाई कर देना है इसके लिए, मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए। इसका क्वालिफिकेशन जो है मैट्रिक लेवल का है और उससे ज़्यादा है तो और अच्छी बात है, तो आप आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। तो चलते हैं, सबसे पहले देखते हैं कि इसका स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन क्या है। तो इसमें जो है दो पेपर होगा, पेपर वन होगा ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा और जो पेपर टू होगा वो क्वालिफाइंग नेचर का होगा। तो ठीक है, तो पेपर वन से ही आपका मेरिट लिस्ट बनेगा। बहुत सारे फ्रेंड्स ये पूछ रहे हैं कि मैं किसी दूसरे स्टेट से अप्लाई कर सकता हूँ या नहीं कर सकता हूँ, तो उनके लिए मैं ये कहूँगा कि आप उसमें जो है जब फॉर्म भरना चालू करेंगे तो उसमें स्टेट का प्रेफरेंस पूछ रहा है, तो आप अपने अपने प्रेफरेंस के हिसाब से स्टेट उसमें सेलेक्ट करें। उसमें जो है सारे स्टेट भरने का ऑप्शन है, उसका कोड जो है नीचे में लिखा हुआ है कि सेलेक्ट द कोड्स, तो उसमें आपको सेलेक्ट करना है कोड को, तो उस हिसाब से आपको भर देना है सारा स्टेट। और आपको जो ओबीसी, जो एससी एसटी कैटेगरी का है उनको बेनिफिट मिलेगा। उनको जो है सेंट्रल लेवल पे ये वैकेंसी निकली है एसएससी मल्टी, कोई स्टेट का नहीं है जो कि आपको किसी तरह का प्रॉब्लम क्रिएट होगा। ये सेंट्रल लेवल की वैकेंसी है, आपको उसका बेनिफिट मिलेगा। तो चलते हैं पेपर वन जो ऑब्जेक्टिव टाइप है, इसमें जो है टोटल 150 क्वेश्चन रहेगा और टोटल 150 मार्क्स का रहेगा। हर एक क्वेश्चन जो है एक एक मार्क्स का रहेगा। तो इसमें जो है zero point two five marks जो है, मतलब वन बाय फोर मार्क्स जो है निगेटिव मार्किंग है ईच रॉन्ग आंसर के लिए। तो जनरल पहला इसमें जो चार टॉपिक्स आएगा, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, जिससे कि 25 क्वेश्चन रहेगा और हर एक क्वेश्चन एक एक मार्क्स का रहेगा, तो टोटल 25 मार्क्स का रहेगा। और दूसरा है न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड, जो कि 25 क्वेश्चन रहेगा और हर एक क्वेश्चन एक एक मार्क्स का रहेगा, तो टोटल 25 मार्क्स का रहेगा। तीसरा है जनरल इंग्लिश, जो कि 50 क्वेश्चन है और हर एक क्वेश्चन जो है एक एक मार्क्स का है, तो 50 मार्क्स का है। और फोर्थ जो है वो है जनरल अवेयरनेस, जिसका कि 50 क्वेश्चन रहेगा और हर एक क्वेश्चन एक एक मार्क्स का रहेगा, तो टोटल 50 मार्क्स है। तो टोटल 150 क्वेश्चन रहेगा और 150 मार्क्स। तो आपको ध्यान ये देना है कि यहाँ पर इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस ये दोनों से 50-50 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, इसलिए आपको इस टॉपिक पे ज़्यादा ध्यान देना है।
फिर इसमें तो टोटल जो है कंपोजिट टाइम सब मिलाकर जो है मतलब टोटल 150 क्वेश्चन के लिए आपको जो है दो घंटे का समय दिया जाएगा। और ये जो टाइमिंग है आपका दस बजे सुबह से लेकर बारह बजे दोपहर तक, और दूसरा जो सीटिंग होगा उसका दो पीएम से लेकर चार पीएम। तो इसमें से कोई एक पाली में आपका एग्जाम होगा, कोई एक सीटिंग में आपका एग्जाम होगा, या तो इसमें होगा या तो इसमें होगा। तो टोटल दो घंटे का एग्जाम है, 150 क्वेश्चन है, 150 मार्क्स का है, और निगेटिव मार्किंग जो है 0.25 का निगेटिव मार्किंग है। हर एक क्वेश्चन एक एक मार्क्स का है, तो इक्वल वेटेज का सारा क्वेश्चन है। लेकिन आपको इसमें याद यही रखना है कि इंग्लिश और अवेयरनेस, जनरल अवेयरनेस से ज़्यादा क्वेश्चन आता है, इस पर ज़्यादा ध्यान देना है आपको। फिर पेपर टू जो है, पेपर टू है डिस्क्रिप्टिव टाइप का है, तो इसमें जो है क्वालिफाइंग नेचर है, केवल आपको इसको क्वालिफाई कर जाना है, क्वालिफाइंग नेचर का पेपर है, तो इसका कोई मार्क्स नहीं जुटेगा। जो आपका फाइनल जो मेरिट लिस्ट बनेगा वो पेपर वन के ही मार्क्स के हिसाब से आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। सब्जेक्ट जो इसमें आएगा, शॉर्ट एसे आएगा, लेटर आएगा, इंग्लिश या कोई अदर लैंग्वेज में भी जो एट शेड्यूल कॉन्स्टिट्यूशन में, जैसे हिंदी में भी आ सकता है, इंग्लिश में भी लिख सकते हैं। टोटल जो मैक्सिमम मार्क्स होगा वो फिफ्टी मार्क्स का होगा, और टोटल जो ड्यूरेशन होगा ये थर्टी मिनट्स का ड्यूरेशन होगा। Syllabus ऑफ पेपर वन देखते हैं। पहला जो है जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग जो है, जैसा कि हम बताया आपको 25 क्वेश्चन रहेगा और 25 मार्क्स का रहेगा। तो इसमें जो है नॉन वर्बल टाइप का रीजनिंग रहेगा, तो नॉन वर्बल टाइप का रीजनिंग है। इसमें जो है टोटल जो है 15 चैप्टर है, आपको उस सारे चैप्टर को कवर करना है। हर एक चैप्टर से रहेगा क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन आता है, दो क्वेश्चन आता है। तो पहला है सिमिलरिटीज एंड डिफरेंसेस, फिर है स्पेस विजुअलाइजेशन, फिर है प्रॉब्लम सॉल्विंग, फोर्थ है एनालिसिस, फिफ्थ है जजमेंट, सिक्स है डिसीजन मेकिंग, और फिर है विजुअल मेमोरी रहेगा, visual memory, discriminating observation, relationship concept, figure classification, arithmetical number series रहेगा, और फिर है नॉन वर्बल सीरीज रहेगा, सिंबल एंड देयर रिलेशनशिप रहेगा, आर्थमेटिकल कंप्यूटेशन रहेगा और एनालिटिकल फंक्शन रहेगा। तो ये टोटल जो है इसका जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का टोटल syllabus है। तो इसके लिए जो है आपको आ, मैं जो रिकमेंड करूंगा, जो बुक जो आप प्रीफर कीजिएगा वो है नॉन वर्बल रीजनिंग जो है आर एस अग्रवाल की बुक आती है, उसको आप अगर बना लेते हैं अच्छे से, और फिर एसएससी रीजनिंग जो है चैप्टर वाइज सॉल्व पेपर आता है तो किरण पब्लिकेशन का, अगर ये दो बुक आप प्रीफर करते हैं तो आपको रीजनिंग में कहीं भी प्रॉब्लम नहीं होगा। ये दो बुक को आप शुरू से स्टार्ट कीजिए और इसको बना लीजिए। उसमें जो है जो non verbal reasoning R S Agarwal का है उसमें चैप्टर वाइज जो है सारे, जैसे नॉन वर्बल सीरीज है, अर्थ सिंबल एंड रिलेशनशिप है, ये सब जो है चैप्टर वाइज दिया हुआ है, तो आपको बनाने में भी सुविधा होगा और आपको आसानी से आप पूरा syllabus कवर कर पाएंगे।
फिर है इंग्लिश लैंग्वेज, जिसमें कि 50 क्वेश्चन रहेगा, 50 मार्क्स का रहेगा, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा, 50 मार्क्स का है ये। तो बेसिक ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज, इसमें जैसे पैसेज है, कंप्रीहेंशन, इस तरह का बेसिक ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज आपको पता चलना चाहिए। फिर है वोकेबलरी है, फिर ग्रामर सेक्शन से आएगा, सेंटेंस स्ट्रक्चर करने आएगा, सिनोनिम्स आएगा, एंटोनिम्स आएगा, correct correct use of English grammar, ये इंग्लिश में जो है एरर फाइंड करने के लिए आएगा आपको। तो इस तरह से ये जो है टोटल सेवन टॉपिक है, इस पे इससे आपको आएगा। और आपको तैयार तैयारी किससे करना है, आपको दो बुक प्रीफर मैं करवाऊंगा कि पहला a mirror of common error, doctor Ashok Kumar Singh का ये बुक जो है बहुत अच्छा बुक है इंग्लिश ग्रामर के लिए। इससे जो है आपको correct usage of English grammar हुआ, ग्रामर का पूरा section, time and tense, voice, narration, subject verb agreement, articles, वो सब सारे चैप्टर जो है बहुत अच्छे से इसको इसमें कवर किया गया है a mirror of common error book में। दूसरा है from plinth to paramount, Neetu Singh का है, जो कि केडी कैंपस की डायरेक्टर है। तो इसने भी बहुत अच्छे से कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा बुक लिखा है, इसको भी आप बना सकते हैं। और इसमें जो लास्ट में वोकेबलरी दिया गया उसको भी आप अच्छे से अगर याद कर लेते हैं तो आपका एंटोनिम, सिनोनिम्स ये सब भी आसानी से हो जाएगा। फिर चलते हैं न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के लिए। इसमें जो है टोटल 25 मार्क्स का रहेगा, 25 क्वेश्चन रहेगा। इसका जो है थोड़ा syllabus थोड़ा लेंदी है, लेकिन आपको कवर करना है सारे syllabus का। न्यू नंबर सिस्टम है, कंप्यूटेशन ऑफ होल नंबर्स है, डेसिमल्स एंड फ्रैक्शन है, रिलेशनशिप बिटवीन नंबर्स है, फंडामेंटल अर्थमेटिकल ऑपरेशन है, फिर है परसेंटेज है और रेशियो एंड प्रोपोर्शन है। तो ये और भी है इसका। फिर एवरेज है, इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट में simple interest and compound interest है, प्रॉफिट एंड लॉस है, डिस्काउंट है, use of tables and graphs है, मेंसुरेशन है, टाइम एंड डिस्टेंस है, रेशियो एंड टाइम है, टाइम एंड वर्क है। तो ये सारा जो है टोटल सिक्सटीन चैप्टर जो मुख्य रूप से है इसमें एप्टीट्यूड में, तो ये आपको कवर करना है इसमें। और इसके लिए जो बुक मैं प्रीफर करवाऊंगा तो इसमें आप ये तीन बुक प्रीफर कर सकते हैं। Advance mathematics for general competition Rakesh Yadav का, तो इसमें जो आप मेन मेनली रूप से जो मेंसुरेशन का पार्ट है और ज्योमेट्री का पार्ट है, ये सब बहुत अच्छा दिया गया है इसमें। फिर है how to prepare for quantitative aptitude, ये अरुण शर्मा का ये काफ़ी हाई लेवल की बुक है। अगर इसको आप कर जाते हैं तो आपको S S C C G L, C H S L, ये एम टी एस, मतलब एस एस सी से रिलेटेड जितनी भी है वो सारा तो खूब ही आसानी से हो जाएगा, बहुत आसान लगने लगेगा। फिर एक और है fast track objective arithmetic, Rajesh Verma का, ये भी बुक बना सकते हैं। लेकिन मेरे हिसाब से अगर ये दो बुक जो है फर्स्ट टू बुक अगर आप बनाते हैं अच्छे से तो आपको किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। फिर चलते हैं जनरल अवेयरनेस सेक्शन के लिए। जनरल अवेयरनेस सेक्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट है इस बार एग्जामिनेशन के लिए, क्योंकि इससे जो है टोटल फिफ्टी क्वेश्चन रहेगा और पचास मार्क्स का रहेगा। तो इसमें जो है जो मुख्य रूप से आएगा उसमें करंट अफेयर है, करंट अफेयर से क्वेश्चन रहेगा, हिस्ट्री से रहेगा, कल्चर से रहेगा, ज्योग्राफी से रहेगा, इकोनॉमिक सीन रहेगा, तो ये सब इकोनॉमिक्स सबसे रहेगा। तो जैसा कि हम ज्योग्राफी का लेक्चर डाले हुए हैं, आज इकोनॉमिक्स से भी रिलेटेड कुछ लेक्चर डालेंगे, आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन सब डालेंगे। नेक्स्ट है पॉलिटी इंक्लूडिंग इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, साइंटिफिक रिसर्च है और फिर स्पोर्ट्स से रिलेटेड जनरल अवेयरनेस रहेगा। तो ये टोटल जो है मुख्य रूप से आठ टॉपिक है, लेकिन काफ़ी बड़ा माना जाता है जनरल अवेयरनेस के टॉपिक को। तो आप धीरे धीरे अगर अभी से स्टार्ट करते हैं कवर करना तो आप धीरे धीरे कर लेंगे कवर। इसमें जो है जैसे बुक जो मैं रिकमेंड कराऊंगा, ऑब्जेक्टिव जनरल नॉलेज का बुक जो है मनोहर पांडे का बुक है, इसमें सेपरेट वाइज जो है सारा चीज़ दिया हुआ है। जैसे कि इकोनॉमिक्स का अलग दिया है, हिस्ट्री का सेक्शन अलग दिया है, हिस्ट्री में भी जैसे मुगल एम्पायर है अलग दिया हुआ है, ज्योग्राफी में जैसे रिवर से रिलेटेड जो है वो अलग दिया हुआ है। तो इस तरह से मनोहर पांडे का जो जनरल नॉलेज का ऑब्जेक्टिव जनरल नॉलेज का बुक है ये काफ़ी अच्छा है। फिर प्रतियोगिता दर्पण आप करंट अफेयर के लिए कर सकते हैं, कोई भी मैगजीन जो मार्केट में अवेलेबल हो, जो नहीं प्रतियोगिता दर्पण ही, और भी अगर कोई मैगजीन है तो उसको भी आप प्रीफर करके करंट अफेयर ठीक कर सकते हैं। और फिर हमारे चैनल्स में भी करंट अफेयर हम अपडेट करते रहते हैं, वो भी आप देखिए वीडियो। फिर है SSC general awareness chapter wise solve paper Kiran publication का, जो स्टेटिक जीके का पार्ट है। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है कि कैसे हम उसको हैंडल करें, तो जो इसमें एसएससी सब में क्या होता है कि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन जो स्टेटिक जीके में वो काफ़ी रिपीट होता है, जीएस का, जीके का, ये सब काफ़ी रिपीट होता है। तो उसके लिए आप जो है अगर जहाँ किरण पब्लिकेशन की ये बुक अगर ले लेते हैं तो जनरल अवेयरनेस चैप्टर वाइज जो है उसमें चैप्टर वाइज सॉल्व किया गया है, तो वो सारे को अगर कर जाते हैं तो आपको आसानी से ये हो जाएगा। फिर आते हैं पेपर टू में, अगर आप पेपर वन क्वालिफाई कर जाते हैं तो आपको पेपर टू के लिए कॉल किया जाएगा और पेपर टू जो है फिफ्टी मार्क्स का रहेगा और वो क्वालिफाइंग नेचर रहेगा। पेपर टू में एसे राइटिंग लेटर ये सब रहेगा। उसमें मुख्य रूप से जो टॉपिक रहेगा उसमें नेशनल इशू, जो नेशनल इशू है अभी नेशनल इकोनॉमी से रिलेटेड, जैसे डिमोनेटाइजेशन चल रहा है अभी, कैशलेस इकोनॉमी चल रहा है भारत का जो, फिर करंट ऑनगोइंग टॉपिक जो करंट में टॉपिक चल रहा है उस पर चलेगा, नेशनल इंटरनेशनल इवेंट्स जैसे ओलंपिक्स है या फिर कॉमनवेल्थ गेम है या इस तरह का जो नेशनल इंटरनेशनल इवेंट होता है वो पॉलिटिक्स से रिलेटेड आ सकता है, सोसाइटी से, कल्चरल से रिलेटेड। तो इस पार्ट को आप कैसे कवर करेंगे, आप यूपीएससी के प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर आप देख सकते हैं। और एसएससी सीजीएल में भी इस साल से जो है पेन एंड पेपर मोड से इस तरह का जो है रिटर्न टेस्ट लिया जाएगा, तो उसका भी जो इस साल का जो क्वेश्चन आएगा और आपका जो पेपर टू होगा वो काफ़ी लेट से होगा, तो इसका पहले हो जाएगा, तो वो भी पेपर आप सॉल्व कर सकते हैं। तो इस तरह से आप जो है कंप्लीट रूप से तैयारी कर सकते हैं कर सकते हैं एसएससी multi tasking staff का, अगर आप इसको अच्छे से फॉलो करते हैं और हमारे चैनल online Study को हमेशा देखते रहते हैं, विजिट करते रहते हैं, और उस पर जो हम अपलोड करते हैं वीडियो उसको आप बार बार देखते रहिए। अगर आप ये सब बुक नहीं भी पढ़ते हैं तो अगर हमारे चैनल को आप विजिट करते रहते हैं, हमारे चैनल पे जो वीडियो हम अपलोड करते हैं वो भी काफ़ी हम अच्छे से तैयार कर कर और बहुत सारे बुक को प्रीफर कर कर हम जो डालते हैं, तो आप उससे भी बेनिफिट उठा उठा सकते हैं। वो भी वीडियो काफ़ी आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप हमारे चैनल online study को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को आप लाइक कीजिए और हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much friend for watching this video. Thank you, thank you so much.